जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है ओमी और आपका स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो आज की इस video में मैं आपके लिए लेकर के आया हूं कुछ ऐसी एक्सरसाइज जिनको करके आप अपनी imbalance chest को बिल्कुल ठीक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना, बिल्कुल ठीक हो जाएगी आपकी imbalance chest. कैसे, यही आज की इस video में मैं आपको बताने आया हूं, तो इसलिए video पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे लोगों ने ये मिथ फैला रखा है कि एक्सरसाइज करने से हमारी imbalance chest जो है वो ठीक नहीं होती, लेकिन मैं उन्हें बोलना चाहूँगा ऐसा दोस्तों बिल्कुल नहीं है। ठीक है, आप अगर सही तरीके से एक्सरसाइज करते हो तो आपकी imbalance chest बिल्कुल ठीक हो जाती है। बस दोस्तों आपको ध्यान क्या देना है, ऐसी एक्सरसाइज आपको करनी है जो डायरेक्ट आपके उसी chest को टारगेट करे जो इम्बैलेंस हो गई है। जी हाँ, बहुत सारी वीडियोस मैंने भी देखी है, उसमें कई तमाम उसमें एक्सरसाइजेज बताई गई हैं, लेकिन उसमें किसी ने ये नहीं बताया है कि कैसे आप अपनी डायरेक्ट imbalance chest को टारगेट करके उसे ठीक कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आज की इस video में मैं आपको यही बताने आया हूं कि कैसे और कौन सी एक्सरसाइज करके आप अपनी उसी मसल्स को डायरेक्ट टारगेट कर पाओगे जो इम्बैलेंस हो गई है। ठीक है, फिर चाहे आपकी वो राइट chest हो और चाहे फिर वो लेफ्ट chest हो। ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त एक्सरसाइज आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं, इसलिए video बिल्कुल छोड़िएगा नहीं। हर एक एक्सरसाइज को अगर आप बहुत ही ध्यान से देख करके और उसी तरीके से करते हो तो 15 दिनों में ही आपको आपकी chest पर रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ज़्यादा दिन मैं नहीं बता रहा हूँ, मात्र 15 दिनों में ही आपको अपनी chest पर रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन सी ऐसी एक्सरसाइजेज हैं जो इतनी लाजवाब हैं, लेकिन उससे पहले आपको जानना ये भी बेहद ज़रूरी है कि मसल imbalance होता किन कारणों से है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ये जान जाओगे तो हो सकता है कि आपके कभी मसल imbalance हो ही ना। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप समझिएगा बहुत ही ध्यान से कि जब हम बिगिनर होते हैं, ठीक है, और जब हम जिम में जा कर के एक्सरसाइज करते हैं या फिर घर पर रहकर एक्सरसाइज करते हैं, तो उस समय हमें कोई भी गाइड करने वाला नहीं होता है। ठीक है, ऐसे में हम YouTube पर देख करके एक्सरसाइज करते हैं या फिर हमें हमारा जो दोस्त बता देता है, ठीक है, उसको हम देख करके करना शुरू कर देते हैं, लेकिन हमें वहाँ पर ये कोई बताने वाला नहीं होता है कि इस एक्सरसाइज को तुम्हें ऐसे नहीं ऐसे करना है, ताकि आपका पूरा जो ओवरऑल chest है वो डेवलप हो सके। ये हमें कोई नहीं बताता, यानी उस एक्सरसाइज की फॉर्म या उस एक्सरसाइज की क्या पोजीशन हमें रखनी है ये कोई भी नहीं बताता। इसके अलावा ये भी नहीं कोई बताता है कि कितने वेट से हम शुरुआत करें अपनी chest को बनाने के लिए, ये भी कोई नहीं बताता है, ठीक है। जो हमारे मन में आता है डंबल फ्लाई हम करना शुरू कर देते हैं, बेंच प्रेस करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। और यही छोटी-छोटी गलतियां ही आगे चल करके मसल imbalance हो चाहे या फिर chest imbalance हो, यही प्रॉब्लम पैदा कर देती हैं, ठीक है। तो मेन कारण बस दोस्तों यही है कि जब हमें नहीं पता होता है कि किस तरह से एक्सरसाइज करनी है, हम गलत सलत फॉर्म में एक्सरसाइज करते हैं और उसका नतीजा ये होता है कि हमारी chest imbalance हो जाती है या फिर मसल imbalance हो जाती है, ठीक है। तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप किसी भी जिम में जा रहे हैं तो एक अच्छा जिम लें जहां पर आपको कोच मिले, वो आपको गाइड करे कि हाँ ऐसे नहीं ऐसे करना है, ताकि आप प्रॉपर तरीके से एक्सरसाइज करें और आपको मसल imbalance या chest imbalance जैसी समस्या कभी भी ना हो, ठीक है। लेकिन मान लीजिए अगर आपके हो गई है और इस समय आप इसी सफ़र कर रहे हैं तो इसके लिए कौन सी एक्सरसाइज करनी है, चलिए अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। तो दोस्तों जो मैं आपको एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ इसके लिए हमें ज़रूरत होगी एक ईंट की, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ये देखिए ईंट ले रखी है, आप एक ईंट ले सकते हैं या फिर डंबल ले सकते हैं जिसका वेट टू के जी से थ्री के जी के बीच में ही हो, ठीक है। ज़्यादा भारी डंबल नहीं लेना है, टू से थ्री के जी के बीच में ही हो। तो अब हम इसी से ही, ठीक है, करेंगे एक्सरसाइज। तो हम यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल के लिए हम अपनी राइट chest को मानते हैं कि ये imbalance है, ठीक है। तो अब कौन-कौन से एक्सरसाइज करनी बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस ईंट को कुछ इस तरह से पकड़ना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से पकड़ लेना है, ठीक है। फिर इसके बाद अब आपको एक हाथ को पीछे ले जाना है, बिल्कुल सीधा स्ट्रेट, ठीक है। अब आपको इस तरह से पूरा ऊपर ले जा करके अपनी imbalance chest को स्ट्रेच करना है, ठीक है, देन डाउन, ठीक है। देखिए पूरा मतलब कि हमारी जो imbalance chest है इसी पर टारगेट आ रहा है, ठीक है। इस तरह से पूरा ले जाएंगे, ऊपर स्ट्रेच करेंगे, फिर देन डाउन, ठीक है। इसी तरीके से पूरा ऊपर ले जाएंगे और स्ट्रेच करेंगे, पूरा स्ट्रेच करना है, पीछे ले जाने के बाद देन डाउन, ठीक है। इस तरीके से एक बार और करके दिखाता हूँ। इस तरह से पीछे ले गए, स्ट्रेच किया, देन डाउन, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। अब यहाँ पर समझिए कितनी बार आपको करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको इसे हंड्रेड टाइम्स, ठीक है, hundred times, no set no repetitions, केवल हंड्रेड टाइम्स आपको इसी तरीके से करना है। स्लो करिएगा, पूरा स्ट्रेच करिएगा, ऊपर ले जाकर के पूरा स्ट्रेच करेंगे, तभी बहुत ही जबरदस्त आपको अपनी chest पर रिजल्ट दिखेगा, ठीक है। तो ये तो हमारी पहली एक्सरसाइज हो गई। दूसरी एक्सरसाइज, दूसरी एक्सरसाइज में आपको ईंट को कुछ इस तरह से पकड़ना है, ठीक है। देखिए, ठीक है, इसके बाद, ठीक है, हमने इस तरह से इसको होल्ड कर लिया, पीछे एक हाथ चला गया। अब इसके बाद यूं, ठीक है, पूरा एकदम पीछे ले जाएंगे, देन इस तरह से आगे, ठीक है, पूरा स्ट्रेच करेंगे, पीछे ले जाएंगे इसे, ठीक है, देन यूं, ठीक है। इसमें अगर आपकी जो chest है वो अगर चिपकी भी होगी ना, तो इस तरह से करने से धीरे धीरे उसमें उभार आना शुरू हो जाएगा। पूरा स्ट्रेच करेंगे, देन, ठीक है, इस तरह। अब आप चाहें तो एक साथ दोनों ही हाथों से भी इसको परफॉर्म कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है, पूरा पीछे ले जाएंगे, देन, ठीक है, इस तरह से। अब इसको आपको क्या करना है, 50 टाइम्स करना है, ठीक है। आप यहाँ पर दो सेट ले सकते हैं, 50 टाइम्स आपको करना है, यानी 50 बार, ठीक है। अब देखिए थर्ड, थर्ड एक्सरसाइज में आपको इस तरह से होल्ड कर लेना है, ठीक है, इसको। अब यहाँ पर हम अभी इसको एकदम ऊपर ले गए थे डायरेक्ट, अब हमको यहाँ पर इस तरह से, अ, तिरछा ले जाना है, इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से नीचे लाएंगे, ठीक है, क्रॉस में, ठीक है, और इस तरह से ले जाएंगे, यानी ये जो राइट हैंड का ईंट है ये लेफ्ट की तरफ आएगा, लेफ्ट पैर की तरफ, ठीक है, इस तरह से पूरा ऊपर ले जाएंगे, स्ट्रेच किया, देन डाउन, ठीक है, इस तरह से पूरा ऊपर ले गए, ठीक है। देखिए डायरेक्ट मतलब कि हमारी जो imbalance chest है वही इसमें टारगेट हो रही है और कोई भी मसल हमारी टारगेट नहीं हो रही है, ठीक है। इस तरह से ये किया, ठीक है, इस तरह से। तो दोस्तों इसको भी आपको 100 टाइम्स करना है, ठीक है, 100 टाइम्स करेंगे, डायरेक्ट आपकी वही मसल जो आपकी chest है जो इम्बैलेंस हो गई है वही टारगेट होगी, ठीक है। जैसा कि अभी आपने देखा इसमें कि हमारी राइट जो, अ, मैंने अभी एग्जांपल के तौर पे बोला था कि राइट chest हमारी जो है वो इम्बैलेंस मैं मान रहा हूँ, तो हमारी इसमें राइट chest ही केवल मतलब टारगेट हो रही है। अगर आपकी लेफ्ट है तो आप लेफ्ट की तरफ से इसी तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस तरह से ईंट को पकड़ लेना है, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, और इसे पूरा इस तरह से ऊपर ले जाएंगे, देन डाउन, ठीक है, पूरा ऊपर ले जाएंगे, ठीक है, देन डाउन, ठीक है, पूरा ऊपर ले जाएंगे, देन डाउन. या फिर आप एक हाथ से भी कर सकते हैं, ठीक है। एक हाथ से आपको करने के लिए इस तरह से उल्टा पकड़ना पड़ेगा, पूरा ऊपर ले जाएंगे, देन डाउन, ठीक है, पूरा ऊपर ले गए, ठीक है, देन डाउन, ठीक है। तो इस तरह से आपको 50 टाइम्स करना होगा। अब आपको ईंट को कुछ इस तरह से पकड़ लेना है, ठीक है, और साइड में हाथ करके इस तरह नीचे ले जाना है, यूं, ठीक है, इस तरह से।
ठीक है, इस तरह से बिल्कुल मतलब आपका हाथ जो है वो मुड़ा रहेगा और आपकी chest पर ही पूरा इसका टारगेट होगा। ठीक है, ये देखिए इस तरह से। ठीक है, तो दोस्तों यही कुछ एक्सरसाइजेज हैं जिनको करके आप अपनी imbalance chest को टारगेट कर सकते हैं और उसे ठीक कर सकते हैं।